सब्सक्राइब कीजिए अश्मास किचिन को और बेल आइकन को दबाईए सबसे पहले लेटिस्ट वीडियो देखने के लिए असलाम उलेकुन नाजरीन अश्मास किचिन में आपका स्वागत है तो आज मैं आपको तो आसान तरीके से आलू के पराठे बनाना बताऊंगी तो चलिए ना जी आलू के पराठे बनाना हम सुरू करते हैं पास्सोग्राम हमने आलू लिये हैं इन्हें उबाल के छील लिया है एक तीस्पून हमने लाल मेच पाउडर लिये एक टी स्पून भुना हुआ कुटा हुआ जीरा दिया है हरा धनिया लिया है और पराठे बनाने के लिए हमने तेल लिया है एक प्याच इसे बारीक काट लिया है तीन से चार हरी मेर्ची इसे भी बारीक काट लिया है कसूरी मेती एक टेबिल स्पून सौप एक टेबिल एक टेबिल स्पून चाट मसाला लिया है नमक स्वात की अनुसार लिया है और एक नीबू का रस लिया है दो कटोरी हमने गेहूं का आठा लिया है और आठा लगाने के लिए हमने पानी लिया है तो सबसे पहले हम पर आठे बनाने के लिए आठा लगा लेते हैं तो हमने ये दो काटोरी आठा लिया है इसमें हम नमक स्वात के अनुशर मिला लेंगे और इसमें थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी डालेंगे और इसे हम ना ज्यादा कड़क और ना ज्यादा नरम जैसे हम चपाती का आठा गूंते हैं वैसा हम इसे गूंद लेंगे तो यह आटा हमने गूंद लिया है और यह ना ज़्यादा कड़ाखे और ना ज़्यादा नरम है जैसा हम चपाती बनाते हैं वैसा ही आटा है तो इस आटे को हम 15-20 मिट सेट होने रख देते हैं जब तक यह सेट होता है उतनी देर में हम स्टफिंग तयार करते हैं तो एक खा तो यह सारे आलू को हमने कद्दू कस कर लिया है यह देखिए अब इसमें हम सारा मसाला मिला देंगे तो आलू कद्दू कस हो गए हैं अब इसमें हम यह कटी हुई प्याज मिला देंगे हरी मिर्ज सौप लाल मिर्च पाउडर कुटा हुए जीरा कसूरी मेथी चाट मसाला नीबू का रस इस जगे आप अमचोर पाउडर भी डाल सकते हैं हरा धनिया और स्वाद की अनूसार नमक अब इन सारी चीजों को हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे तो इस्टफिंग भी अपनी यह तयार हो गई है और आटा भी सेट हो गया है तो अब हम पराठे बनना शुरू करते हैं तब एक को हमने गरम होने गैस पर रख दिया है और यह आटा भी अच्छी तरह सेट हो गया है अब हम इसकी मेडियम साइज की लोईय बनाएंगे इस तरह की हम यह लोईया बना लेंगे तो यहां हमने चार लोगिया बना ली है आप इनके पराठे बनाना हम सुरू करते हैं तो यह लोगियों को अब हम इस तरह लगाएंगे और इसे हम थोड़ा सा बढ़ा कर लेंगे इसे हम फिर से सुखी आटे में लगाएंगे और अब हम इसे पूरी की तरह थोड़ा बेल लएंगे जैसे हमने बेल लिया है अब इसमें हम थोड़ा सा तेल लगाएंगे और इसे इस तरह उठाके और ऐसे हम फोल्ड करते जाएंगे कर लेंगे to यह सारे स्टेफिंग कर लियंगे और इसे हम फलके इसे घूमा देंगे इसतरह फिर से यी लोई AI तैयार कर लेंगे तो अब हम इनके पराठे बनाना सुभी करते हैं तो तबाग गरम है और इसे हम सुखाटा लगाएंगे और इसे हम हलके हाथों से बेलेंगे ताकि आलू की स्टफिंग बाहर ना लिकले और इसमें सुखाटा कम लगाएंगे तीकि यह बिल गया है अब हम इसे हलके हाथों से इस तरह ऐसे जो सुखाटा है वह जड़ा देंगे और इसे गरम तवी पर रग डाल देंगे जब तक यह पराठा हो रहा है जब तक हम यह दूसरा भी बेल के तैयार कल लेते हैं तो इसे भी हम सुखा अठा लगा के हलकी हाथों से हम इसे बेल लेंगे यहां हम पराठा बेलेंगे तो यहां दूसरे पराठे भी हम ध्यान रखेंगे पुल गया और इस प्राठी का कलर भी चेंज होने लगा अब हमेंसे पल्ट देएंगे इस पर हम यह यहां पर तेल लगा देंगे तेल की जगह आप घी का भी उसका सकते हैं बत्र का भी उसका सकते हैं इसे अवे फिर से पलट देंगे। इसे यहां पे हम तेल लगा देंगे। है ना प्राथा ही कितना प्यारा सिख गया है । आप अब हम इसे को निकाल लेंगे। कि उली प्राथा में हम वहां निकाल लिया। तो यह पराँटे तो हमें एक लोई से तयार किये हैं अगर आपको यह थोड़े कठिन लगते हैं तो एक स्टेप और बताएंगे हम वह आपके लिए बहुत सरल होगा और उससे आप पराँटे बहुत अच्छे बना सकते हैं तो यहां में छोटी लोई लेंगे और इसी के बराबर एक लोई और लेंगे तो हमने दो लोईया लेगे और डोनों को विवकुल बराबर यह दो लोईया ले lawsuit है यह दो लोईया हम ने लेनी हो अब हम क्या करेंगे कि इन्हें हम थोड़ा सा बढ़ा करेंगे और इसे भी हम थोड़ा बढ़ा कर लेंगे ये दोनों लोगियों को हमने थोड़ा बढ़ा कर लिया है अब इसे हम एक तरफ रखेंगे और इसे पहले हम बेंद लेंगे थोड़ा सा आटा और लगाएंगे इसमें और इसे हम फिर से बेल लेंगे तो यहां हमने यह देखिए यह पुरी की तरह इस लोई को हमने बेल लिया है अब हम इसे एक प्लेट में रखेंगे और इसे भी हम उसी साइच की बेल लेंगे तो इसे भी हमने पुरी की तरह बेल लिया है और जो एक्स्टा आटा है वो हम तड़ा देंगे और इसे हम रखेंगे और इसके उपर हम तेल लगाएंगे यहां हमने तेल लगा दिया है और एक चम्मच और यहां हम यह दो चम्मच दो चम्मच हम यह स्टपिंग परेंगे और इसे हम अच्छी तरह चारों तरफ फैला देंगे और यह जो हमने लोई बेल के रखी थी अब इस पर हम यह ऊपर से इस तरह लगा देंगे और चारों तरफ से हम इसे चिपका देंगे चिपकाने के बाद में हम हलके हातों से इसे भी फैला देंगे यह फैलाने के बाद में अब हम थोड़ा सा सूखाट लगाएंगे और इसे हम इधर भी सूखाट लगाएंगे और इसे हलके हातों से थोड़ा सा बेल देंगे ताकि यह दोनों चिपक जाएं तो यह हमने तोनों को लगा के ओ चिपका दिया और जो एक्स्ट्रा रड़ा था हम उसे जा देंगे और इसे गरम तभी पर हम इस तरह डाल देंगे और गेस को यहां तेज कर देंगे तो यहां इसका कलर चेंज होने लगा है अब हम इसे पलट देंगी पलटने के बाद में इसके उपर हम तेल लगा देंगे तो यह तेल हमने उपर लगा दिया और यह दूसरी तरफ से भी सिक गया है तो आप हम इसे पलट देंगे और यहां पे भी हम तेल लगा देंगे तो यह देखी पराठा बहुत अच्छा सिग्या है और अब हमेंसे निकाल लेंगे तो आपको जो भी आसान रहे आप बैसे पराठे बना लें और ये देखी ये पराठा भी बहुत अच्छा सिग्या है और हमें से भी निकाल लेंगे तो इस तरह हम ये सारे पराठे बना लेंगे बहुती मज़ेदार ये आलू के पराठे बने हैं अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अल्ला हाफिस